नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर पर इस उपस्थित हूँ आप सभी के लिए महतोपुन जानकारियों को लेकर करके आजकल आप सभी नेट पर वीडियोज देखते होंगे कि इन्हों से फेस को गोरा करें सबसे पहले तो हमें जानना होगा कि इन्हों होता क्या है लेकिन हाँ उन्हीं में जो और elements बताए हुए हैं उनका कैसे आप इस्तेमाल करेंगे तो अपने आपको fair बना सकते हैं यानि कि अपनी skin को थोड़ी healthy और glowing बना सकते हैं गोरा तो कोई हो नहीं सकता है ये एक fact है कि इस्वर ने जो color दिया है color वहीं रहना है बस उसमें skin में glow आ बहुत सारे देखा होगा आपने की गोरे ही लोग होते हैं लेकिन उनकी skin जो होती है वो डल होती है क्योंकि वो care नहीं करते हैं सही जब सही care नहीं करेंगे आप skin की तो वो गोरा हो करके भी अच्छा नहीं दिख पाता है बंदा तो मीन बात होती है face में glow की अब glow कैसे आए कि आप शहद और निम्भू के साथ इनो को मिक्स करके face पे apply किजिए इससे क्या होगा कि आपको तुरंत लाप तो होगा लेकिन long term में आपको loss होगा क्योंकि baking soda जो है वो sales को तोड़ता है calcium के bond को तोड़ता है वो तो इसलिए उसको baking soda को कभी भी face पे apply नहीं करना चाहिए आ आप शहद और निम्भू को apply किजिए आपको time लगेगा face में glow आने में time लगेगा वो क्या होता है कि instantly आपके face पे जाता है तो soda क्या करता है कौपरों में से mail को तुरंत निकाल देता है तो ऐसे ही आपके face में जो भी dust होगी जो भी elements होगा उनको तुरंत खीच करके बाहर न happiness दिखने लगती है लेकिन अगर आप baking soda को छोड़ करके और केवल निम्भू का और शहद का प्रयोग करते हैं अपने face पर और भाप लेते हैं यानि कि steam लेते हैं face पे आप देखेंगे कि कुछ एक दिनों में आपकी skin healthy or glowing होती जाएगी क्योंकि हम बाहर जाते हैं क्योंकि है यह क्योंकि जब भी हम बाहर जाते हैं तो धूल मिटी कण इतनी हमारे face पर पढ़ते हैं pollution की वज़े से हमारी skin जो है वह damage हो जाती है तो उसको protect करने के लिए यह चीज़ें जरूरी होती है कि आप इसकी बाहतम सुरक्षा का खयार रखें internally भी करना होगा अमान लीजे कि हमारी problem जो है वो खाने पीने के वज़े से हम बहुत ज़्यादा पीजा पर अगर यह खाना late night तक जगना कर रहे हैं इसकी वज़े से हमारी skin dull हुई है और हम बाहर से चाहें कुछ भी लगाले सहद लगाले कि इतना भी निम्बू लगाले कोई फायदा नहीं होने का आपको सबसे पहले अपनी problem को समझना होगा कि आपकी skin की problem है क्या बाहतम है या internal है अगर internal है तो उसको खान पान से ठीक किया जा सकता है अगर बाहरी pollution की वज़े से है तो आपको यह बाहर से शहद और निम्बू का घोल यानि कि मिश्रन आपको लगा लाना चीए फेस पर इससे क् जो है moisturizer का रूप में काम करता है और glowness लाता है फेस पर पोशक तत्व देता है इसकिन को जिससे की skin healthy और glowing होती है क्योंकि जब सफाई हो जाएगी तो face को moisturizing भी चाहिए होता है तो इसलिए यह बेश्ट तरीका है आपको थोड़ा लंबा time लगेगा इसमें क्योंकि कोई भी देशी और शद ही जो होती है वह अपना work करने में time लेती है लेकिन आप अगर लगातार करते हैं निरंतरता रखते हैं तो आपकी skin healthy और glowing हो जाएगी बस इसका खयाल रखना चाहिए कि बहुत ज्यादा गोरा होने के चक्कर में अपने face पर कोई भी चीज अपलाई नहीं कर दोस्तों